हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी। तो दोस्तों आज जो है कि बिहार D.El.Ed के लिए रीजनिंग का प्रैक्टिस सेट नंबर सेवन लेके आए हुए हैं, क्योंकि इससे पहले ऑलरेडी हम सभी सिक्स प्रैक्टिस सेट कंप्लीट कर चुके थे। अगर नहीं देखे देख लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। और अभी तक मैं जितने भी प्रैक्टिस सेट आप सभी को कवर करवाए हैं, आप सभी कंप्लीट उसका रिवीजन कर लीजिए, क्योंकि अब आपके पास समय कम है। तो चलिए शुरू करते हैं।
फर्स्ट क्वेश्चन है, उस विकल्प का चयन कीजिए जो तीसरे पद उसी प्रकार से संबंधित है जिस प्रकार से दूसरा पद पहले पद से संबंधित है। क्वेश्चन को समझिए, क्वेश्चन क्या कहना चाह रहे हैं। जैसे 11 को एक लिखा जाता है तो 18 को क्या लिखा जाएगा, चलिए बताएंगे आप सभी। वीडियो को पॉज कीजिए, बनाने का कोशिश कीजिएगा, क्वेश्चन को समझिएगा आप सभी। जिस प्रकार से 11 को एक लिखा जाता है तो 18 को हम सभी क्या लिख सकते हैं। अगर यह किया जाए, 11 का स्क्वायर किया जाए तो 11 का स्क्वायर कितना होता है, हम सभी जानते हैं 11 का स्क्वायर होता है 121। 121 में अगर 48 को प्लस करते तो कितना हो जाता है, एक सौ उनहत्तर हो जाता है। उसी प्रकार से 18 का स्क्वायर करेंगे तो 18 का स्क्वायर कितना होता है, 324 होता है। 18 का स्क्वायर, 18 का स्क्वायर 324 होता है। और इसमें अगर हम सभी 48 को प्लस करते तो कितना हो जाता है, आठ चार बारह और चार दो छः एक सात, अब प्लस इधर तीन आ जाएगा तो कितना हो गया, तीन सौ बहत्तर। तीन सौ बहत्तर के ऑप्शन में दिखाई दे रहे हैं, बिल्कुल नहीं दिखाई दे रहे। तो इस प्रकार से ये सवाल नहीं बन सकता है। तब अब इसे किस प्रकार से हम बनाएंगे, तो ये काम आप सभी कर सकते हैं, ये रूल को फॉलो कर सकते हैं आप सभी। जिस प्रकार से ग्यारह दिए हुए, अगर ग्यारह में दो को प्लस करते तो कितना होता है, तेरह, और तेरह का स्क्वायर कर देंगे तो कितना आएगा, एक सौ उनहत्तर आएगा। उसी प्रकार से अगर 18 में दो को प्लस करते हैं तो कितना आ जाता है, 20, और 20 का स्क्वायर कर देंगे तो कितना आ जाएगा, 400 आ जाएगा। 400 का ऑप्शन में दिखाई दे रहा है आपको, ऑप्शन नंबर डी में दिखाई दे रहे हैं, बिल्कुल डी राइट आंसर हो जाएगा। देखिए जैसे आपको अगर स्क्वायर निकालना है, जैसे 20 का स्क्वायर निकालना है तो 20 को दो बार गुने करना है, 20 को दो बार गुने करना है तो स्क्वायर निकल जाएगा। अगर क्यूब निकालना है 20 का, 20 का अगर क्यूब निकालना है तो क्या करेंगे, 20 गुने 20 गुने 20 करेंगे, तब क्या निकलेगा, क्यूब निकल जाएगा। ध्यान में रखिएगा आप सभी, क्वेश्चन क्लियर है, कंफ्यूजन नहीं कीजिएगा। अगला क्वेश्चन की ओर चलें। अगला क्वेश्चन दिए हुए, निम्नलिखित में से चार शब्दों में से तीन एक निश्चित प्रकार से समान है और एक भिन्न है, बेजोड़ का चयन कीजिए। तीन किसी प्रकार से समान है, एक भिन्न है, बेजोड़ शब्द का चयन कीजिए। चलिए बताएंगे इनमें से कौन सा एक भिन्न शब्द है। देखिए अगर ऑप्शन को देखा जाए तो यहाँ दिए हुए विटामिन डी दिए हुए, रतौंधी दिए हुए, बेरी बेरी रोग दिए हुए और स्कॉर्बी रोग दिए हुए। देखिए यहाँ पे भिन्न जो है वो विटामिन डी है, क्योंकि ये क्या है, विटामिन है, और जबकि रतौंधी, बेरी बेरी रोग और स्कॉर्बी ये सभी क्या है, विटामिन के कमी से होने वाला रोग है। जिसे रतौंधी जो होता है विटामिन ए की कमी से होता है, बेरी बेरी रोग जो होता है विटामिन बी की कमी से होता है, और स्कॉर्बी जो रोग होता है विटामिन सी की कमी से होता है। यानी भिन्न क्या है, ऑप्शन नंबर ए भिन्न है, ए राइट आंसर है। विटामिन डी क्या है, एक विटामिन है।
अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित प्रश्नों में से दिए गए विकल्पों में से संबंधित अक्षर या शब्द या संख्या का चयन कीजिए। जिस प्रकार से संतरा को फल कहा जाता है उसी प्रकार से बैगन को क्या कहेंगे? तो हम सभी जानते हैं संतरा क्या है, एक फल है, तो बैगन क्या है, एक सब्जी है। तो हम सभी बी को टिक कर सकते थे सब्जी। बैगन को हम सभी सब्जी में रख सकते हैं क्योंकि बैगन एक सब्जी है जबकि संतरा क्या है, एक फल है। ध्यान में रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, दिए गए विकल्पों में से संबंधित संख्या का चयन कीजिए। क्वेश्चन को समझिएगा, बिल्कुल कंफ्यूजन वाला क्वेश्चन है। वीडियो को पॉज कीजिए, समझने का कोशिश कीजिएगा आप सभी। अगर यह काम किया जाए, दो को पहले आगे रखा जाए और उसके बाद 25 को पीछे रखा जाए, उसी प्रकार से चार को पहले आगे रखा जाए और 43 को पीछे रखा जाए, तो देखिए 443 कहीं ऑप्शन में दिया हुआ है, नहीं दिया हुआ है, तो इस प्रकार से यह सवाल नहीं बन सकता है। तब किस प्रकार से इसे बनाएंगे तो देखिएगा अभी किस प्रकार से बनता है सवाल, तुरंत बन जाएगा। देखिए 25, देखिए 25 का कितने गुणज है 225, 25 का कितने गुणज है 225, तो 25 का ये 9 गुणज है 225। अगर 25 को 9 बार गुना कीजिएगा तो 225 आ जाता है। उसी प्रकार से अगर 43 को 9 से गुना करेंगे तब कितना आ जाएगा, 387 आ जाएगा। 387 कहीं ऑप्शन में दिखाई दे रहा है आपको, ऑप्शन नंबर डी में दिखाई दे रहे हैं, यानी option number D right answer हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। 25 का 9 गुना 225, उसी प्रकार से 43 का 9 गुना करेंगे तो 387 आ जाएगा। क्वेश्चन क्लियर है, क्वेश्चन को समझिएगा आप सभी। अगला क्वेश्चन है, दी गई श्रृंखला में से प्रश्न चिन्ह को सही ढंग से प्रतिस्थापित करने वाले विकल्प का चयन कीजिए। चलिए क्वेश्चन मार्क दिए हुए इस जगह कौन सा विकल्प आएगा, वीडियो को पॉज कीजिए और बनाने का कोशिश कीजिए अपने से, तभी समझ में आएगा। पहले ये देखिए, ई से आई कितने आगे हैं, चार आगे हैं। उसी प्रकार से आई से एम कितने आगे हैं, चार आगे हैं। उसी प्रकार से एम से क्यू कितने आगे हैं, चार आगे हैं, चार प्लस हैं। उसी प्रकार से हम सभी क्यू में चार अगर जोड़ते हैं तो क्या आ जाएगा, यू आ जाएगा। और अब देखिए क्या किया हुआ है, आर से यू कितने आगे हैं, तीन आगे हैं। उसी प्रकार से ओ से आर कितने आगे हैं, तीन आगे हैं। उसी प्रकार से एल से ओ कितने आगे हैं, तीन आगे हैं। तब यहां पे क्या आ जाएगा, तो एल से माइनस तीन करते हैं तो यहां पर आई आ जाएगा, आई से एल तीन आगे हैं। तो अब क्या हो जाएगा, यहां पे option number C right answer हो जाएंगे, यू और आई, यू और आई इस स्थान पे आएगा। तो इस प्रकार से आप सवाल को सॉल्व कर सकते थे, कहीं कोई दिक्कत नहीं था सवाल में। अगला क्वेश्चन है, एक श्रृंखला दी गई है जिसमें एक पद लुप्त है, दिए गए विकल्पों में से उस विकल्प का चयन कीजिए जो श्रृंखला पूर्ण करेगा। चलिए बताएंगे, इस जगह क्वेश्चन मार्क के स्थान पर संख्या क्या है, विकल्प क्या है, लुप्त है। इस जगह कौन सा विकल्प आएगा जो श्रृंखला को पूरा करेगा।
क्वेश्चन को समझिए, क्वेश्चन क्या कहना चाह रहे हैं। जिस प्रकार से ए बी है एक आगे है, उसी प्रकार से बी सी एक आगे है, सी डी एक आगे है, डी ई एक आगे है, ई एफ एक आगे है, एफ जी एच आगे है, जी एच एक आगे है, उसी प्रकार से एच आई एच आई एक आगे है, उसी प्रकार से आई जे एक आगे है। तो क्या आ जाएगा, आई और जे आ जाएगा। तो आई जे कहीं ऑप्शन में दिखाई दे रहे हैं? जी बिल्कुल ऑप्शन नंबर सी में दिखाई दे रहे हैं। ऑप्शन नंबर सी राइट आंसर होगा। क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन आखिर कहना क्या चाह रहा है, पैटर्न क्या है इसका। अगर ये चीज को अगर समझ लेते तो क्वेश्चन तुरंत आप सॉल्व कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, दिए गए विकल्पों में से संबंधित शब्द का चयन कीजिए। जैसे पी टी एफ को एस डब्ल्यू आई लिखा जाता है, उसी प्रकार से सी डी आर को क्या लिखा जाएगा। तो सबसे पहले देखिए क्या क्या है ये। टी से अगर एस की ओर जाते हैं तो तीन प्लस होता है, पी से अगर एस की ओर जाते हैं तो तीन अधिक होता है, उसी प्रकार से टी से डब्ल्यू की ओर जाते हैं तो तीन अधिक होता है, उसी प्रकार से एफ से आई की ओर जाते हैं तो तीन अधिक होता है, मतलब कि तीन तीन आगे है। तो उसी प्रकार से हम यहाँ पे तीन आगे कर सकते हैं। सी से अगर तीन आगे करते हैं तो एफ आएगा, उसी प्रकार से डी से अगर तीन आगे करते हैं तो जी आएगा, और उसी प्रकार से आर से अगर तीन आगे करते हैं तो यू आएगा। तो यहाँ तीन तीन क्या किए हैं, आगे किए हैं। तो एफ जी और यू कहीं पर ऑप्शन में दिखाई दे रहे हैं? जी बिल्कुल ऑप्शन नंबर ए में दिखाई दे रहे हैं। Option number A right answer हो जाएगा इसका। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित प्रश्नों में से दी गई श्रृंखला में से लुप्त संख्या ज्ञात कीजिए। क्वेश्चन मार्क दिए हुए यहाँ पे लुप्त संख्या ज्ञात करना है, कौन सी संख्या यहाँ पे आएगा। वीडियो को पॉज कीजिए और बनाने का कोशिश कीजिए आप सभी। कौन सी रूल को फॉलो कर सकते हैं इसमें हम सभी। तो देखिए सिंपल और आसान है, कुछ नहीं है सवाल में। सबसे पहले देखिए क्या क्या है ये। अगर 33 में अगर 33 में 10 को जोड़ते हैं तो कितना आता है, 43 आता है। उसी प्रकार से अगर 10 में हम सभी 43 को जोड़ते हैं तो कितना आ जाएगा, तिरपन आ जाएगा। उसी प्रकार से अगर 43 में तिरपन को जोड़ते हैं तो कितना आ जाएगा, छियानवे आ जाएगा। और उसी प्रकार से तिरपन में अगर छियानवे को जोड़ देते हैं तो कितना आ जाएगा अपना, एक सौ उनचास आ जाएगा। एक सौ उनचास कहीं ऑप्शन में आपको दिखाई दे रहे हैं, ऑप्शन नंबर डी में दिखाई दे रहे हैं, यानी ऑप्शन नंबर इसका डी राइट आंसर हो जाएगा। बिल्कुल सिंपल और इजी है, कुछ नहीं था क्वेश्चन में। हमें उम्मीद है कि आप सभी सवाल को समझ गए होंगे। अगला प्रश्न देखिए, अगला क्वेश्चन है, यदि डाउन को 60 लिखा जाता है, सुपर को 83 लिखा जाता है, तो कैश को क्या लिखा जाएगा? तो यहाँ पे देखिए सारा को जोड़ के लिखा हुआ है, जैसे कि डी का स्थान क्या आता है, 4 आता है। अल्फाबेट में नंबर दिया हुआ है, जैसे कि वाई का स्थान 25 आता है, जेड का स्थान 26 आता है। उसी प्रकार से अगर एम का स्थान देखिएगा तो 13 आता है, एन का स्थान 14 आता है। तो उसी प्रकार से जैसे कि डी का स्थान 4 आता है, उसी प्रकार से ओ का स्थान कितना आता है, तो हम सभी जानते हैं कि ओ का स्थान जो आता है वो 15 आता है। तो ये 15 को प्लस किया हुआ है, तो उसी प्रकार से बनाना था सवाल को। तो देखिए ये सवाल किस प्रकार से बनेगा, बिल्कुल सिंपल और आसान भाषा में आपको समझाएंगे और तुरंत आपके माइंड में सेट भी हो जाएगा। सबसे पहले देखिए ये क्या क्या है। अगर हम सभी ये करते हैं, डी को अगर 4 लिखते हैं, डी को 4 लिखते हैं, उसी प्रकार से प्लस कर देते हैं, ओ को 15 लिखते हैं और प्लस कर देते हैं, डब्ल्यू का स्थान कितना होता है, 23 होता है, डब्ल्यू का स्थान 23 होता है। और उसी प्रकार से एन का स्थान कितना होता है, तो हम सभी जानते हैं एन का स्थान होता है 14। और सारा चीज को जोड़ दीजिएगा तो कितना आ जाएगा मेरा टोटल, टोटल 56 आ जाता है, टोटल 56 आ जाता है। और पर यहाँ क्या बताया जा रहा है कि 60 पूर रहा है, तो इसमें अगर 56 में अगर 4 प्लस करते हैं तो 60 आ जाता है। उसी प्रकार से देखिए अगर सुपर को 83 लिखा जा रहा है तो एस का स्थान क्या होता है, अल्फाबेट में एस का स्थान जो होता है वो 19 होता है, अल्फाबेट में एस का स्थान 19 होता है, 19 को प्लस कर देंगे। यू का स्थान कितना होता है अल्फाबेट में, तो हम सभी जानते हैं यू का स्थान जो होता है वो 21 होता है, तो 21 प्लस कर देंगे। उसी प्रकार से क्या दिए हुए पी, पी का स्थान अल्फाबेट में कितना होता है, 16 होता है, 16 को प्लस कर देंगे। उसी प्रकार से ई दिया हुआ है, ई का स्थान अल्फाबेट में जो होता है वो 5 होता है, प्लस कर देंगे। उसी प्रकार से आर दिए हुए, तो आर का अल्फाबेट में स्थान जो होता है वो 18 होता है। अगर ये सभी को जोड़ेंगे तो टोटल कितना आ जाएगा मेरे पास, टोटल आ जाएगा मेरे पास 79 आ जाएगा। और 79 में अगर 4 को प्लस करेंगे तो क्या आ जाएगा, 83 आ जाएगा। पूर गया 83, मतलब कि 4 प्लस करना पड़ रहा है, यहाँ पे 4 प्लस किए, यहाँ पर भी 4 प्लस किए, तो ये मेरा पूर गया। तो उसी प्रकार से हम यहाँ क्या कर सकते हैं, सी का स्थान क्या होता है अल्फाबेट में 3 होता है, सी का स्थान अल्फाबेट में 3 होता है तो 3 को प्लस करेंगे। उसी प्रकार से ए का स्थान 1 होता है तो 1 को प्लस करेंगे। उसी प्रकार से एस का स्थान जो होता है अल्फाबेट में वो कितना होता है, 19 होता है, 19 को प्लस करेंगे। और एच का स्थान जो होता है वो 8 होता है। तो टोटल प्लस करने के बाद कितना आ जाता है मेरे पास, 31 आ जाता है, 31 आ जाता है। 31 में 4 को जोड़ देंगे तो कितना आ जाएगा, 35 आ जाएगा। 35 कहीं ऑप्शन में आपको दिखाई दे रहे हैं जी, बिल्कुल ऑप्शन नंबर डी में दिखाई दे रहे हैं, तो यानी option number D right answer हो जाएंगे। तो इस प्रकार से आप सभी देख सकते थे सवाल को, सवाल को सॉल्व कर सकते थे। सबसे पहले आप सभी अल्फाबेट को याद कीजिए और उसके बाद उसका स्थान को याद कीजिए आप सभी, तभी इस प्रकार के सवाल को सॉल्व कर पाइएगा आप सभी। अगला क्वेश्चन दिए हुए निम्नलिखित प्रश्नों में से दी गई श्रृंखला में से लुप्त संख्या का चयन कीजिए। चलिए बताएंगे, क्वेश्चन मार्क दिया हुआ है, इससे कौन सी संख्या आएगा। वीडियो को पॉज कीजिए और बनाने की कोशिश कीजिए आप सभी। देखिए क्या किया हुआ है क्वेश्चन में आखिर।
देखिए हम सभी ये कर सकते हैं, अगर तेरह प्लस चौबीस करते हैं, तेरह प्लस चौबीस करते हैं तो कितना आता है, सैंतीस आता है। ये सवाल अभी बताए थे आपको, जस्ट बताएं। उसी प्रकार से अगर चौबीस में सैंतीस को प्लस करते हैं तो कितना आ जाता है, इकसठ आ जाता है अपने पास। अगर उसी प्रकार से अगर सैंतीस प्लस इकसठ करते हैं तो कितना आ जाता है, अंठानवे आ जाता है। और उसी प्रकार से अगर इकसठ प्लस अंठानवे करेंगे तो कितना आ जाएगा मेरे पास, एक सौ उनसठ आ जाएगा। एक सौ उनसठ कहीं ऑप्शन में आपको दिखाई दे रहे हैं, जी बिल्कुल ऑप्शन नंबर ए में दिखाई दे रहे हैं, यानी ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन क्लियर है, क्वेश्चन को समझिएगा, इससे पहले आपको यह सवाल बताया गया था।